नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. तुला राशि वालों, हर किसी की चाहत होती है कोई उनसे भी सच्चा प्यार करे। हर कोई चाहता है कोई उनके भी सपनों में आए। आखिर वो सच्चा प्यार है या नहीं? अगर है तो उसके लक्षण क्या हैं, सही मायने क्या हैं और वो कौन से नाम वाले लोग हैं जिनसे आपको सच्चा प्यार हो सकता है या फिर वो आपको धोखा देने की संभावना यहाँ बहुत कम होगी। दूसरी बात, वो कौन से राशि के लोग हैं जो आपसे पागलपन की हद तक प्रेम करते हैं। आज हम बहुत सारी बातें आपसे शेयर करेंगे, वीडियो के अंत तक बने रहें। वैसे तो देखिए, हर किसी को कभी ना किस, कभी किसी न किसी से प्यार होता ही है। अब ये बात अलग है कि वो प्यार कितने लंबे समय तक चलेगा या फिर वो प्यार आपको किससे हुआ है। अब प्यार हो जाने पर सपनों में वो आने लगता है, आपकी सोच उनकी सोच मिलने लगती है, आपके बोलने के पहले उन्हें समझ में आ जाता है आप चाहते क्या हैं, आपकी इच्छाएं क्या हैं। आपके ख्याल में सिर्फ हमेशा ही आंखें बंद करने पर सिर्फ एक ही शख्स नजर आए तो ये होता है सच्चा प्यार का पहली निशानी। अगर आप अपने पसंदीदा गानों को बार-बार सुने और गुनगुनाएं तो भी ये होता है प्यार की निशानी। लेकिन आज हम उन बातों को आपसे शेयर नहीं करेंगे, बल्कि आज हम आपके बारे में ही बात करेंगे। आखिर तुला वालों का प्यार होता क्या है, आपका प्यार करने का तरीका, प्यार में जीने का तरीका क्या होता है, आप औरों से अलग क्यों हैं, कौन से नाम वाले लोगों के साथ आपको प्यार सच्चा हो सकता है या फिर वो आपको धोखा नहीं देंगे, क्या आपको आपके प्यार पर भरोसा होना चाहिए या नहीं। आज हम बहुत सारी बातें आपके साथ शेयर करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। सही मायने में प्यार हर किसी के लिए अलग-अलग तरीके लेकर आता है, लेकिन आप तुला वालों का प्यार ही अलग होता है, क्योंकि आप प्यार के लिए ही जीने और मरने वाले होते हैं। आपके जीवन में अगर प्यार ना हो तो आप खुद को ही अधूरा मानते हैं और एक जुनून की हद तक प्यार करने वाले, बहुत ज़्यादा सजने संवरने वाले, बहुत ज़्यादा जीवन में सुकून ढूंढने वालों में से एक होते हैं। आप अपनी लाइफ को अपने तरीके से बिंदास होकर गुजारते हैं और आप में वो गुण होता है कि बहुत सारे लोग विपरीत लिंगी आपके तरफ खींचे चले आते हैं। तो वैसे तो तुला वाले वायु तत्व की राशि है और इनका स्वभाव पॉजिटिव होता है, सकारात्मक, निगेटिव स्वभाव में नहीं होता। जब भी बोलेंगे अच्छा बोलेंगे, सोच में भी सकारात्मकता झलकती है, यानी एकदम से जिंदगी को जीने वाले होते हैं। स्वामी आपका शुक्र होता है और सबसे अच्छी बात क्या है, आपको सुंदरता आकर्षित करती है। आप संतुलन बनाकर चलते हैं और जहां भी रहते हैं, जो भी काम करते हैं, उसमें संपूर्णता देते हैं। वैसे तो सुंदरता से प्यार हर किसी को होता है, लेकिन तुला वालों की बातें ही जुदा है, क्योंकि इन्हें हर एक अच्छी वस्तु अच्छी लगती है। अच्छी चीज़ें इन्हें आकर्षक आकर्षण पैदा करती है इनके अंदर। और दूसरी बात, सुंदरता तो वैसे देखने वालों की आंखों में होती है, क्योंकि जहां पर दिल से दिल मिल जाए वही होता है सच्चा प्यार। अगर हम तुला वालों के लिए प्यार की बात करें तो देखिए, आपके नज़रों में आप दोनों की सोच का मिलना आपके रिश्तों को खुशनुमा बनाने का एहसास देता है। और तुला वाले जो होते हैं हमेशा ही एक संतुलन बनाकर चलते हैं। सामंजस्य पूर्ण दुनिया में प्यार और सुंदरता एक दूसरे में समायोजित होती है। लेकिन एक बात है, शुक्र चूंकि आपके राशि के स्वामी हैं तो आपके अंदर प्यार वाला गुण कुछ ज़्यादा होता है, क्योंकि यहाँ पर वृषभ राशि के भी स्वामी हैं, लेकिन तुला वालों को प्यार के मामलों में जो एक ग्लैमर ग्लैमरस होता है लाइफ में, वो चीज़ें आप में कुछ ज़्यादा होती है। और तुला राशि के जो लोग होते हैं कभी-कभी जन्मजात फ्लर्टी भी होते हैं, जिसके कारण कभी-कभी जीवन में समस्याएं आती है। लेकिन एक बात है, जिनसे भी प्यार करते हैं गहराई से करते हैं, पर कभी-कभी ये गहराई को समझ नहीं पाते या समझना नहीं चाहते। ये अपने प्यार को समझने में थोड़ा समय भी लेते हैं, क्योंकि इन्हें लगता है जैसे चीज़ें आपको धोखा तो नहीं देगी, क्योंकि ये पहले तराजू पर तोलते हैं, हाँ ना की स्थिति में पहले ये देखते हैं पलड़ा किसका भारी है, क्या वो आपको तौल रहा है या सामने वाला आपसे सच में आपके प्यार में है। पहले ये समझना चाहते हैं, क्योंकि इन्हें पता है एक बार किसी से प्यार में अगर प्यार हो गया किसी से तो फिर वो रिश्ते आपके लिए आपके जीवन जीने का कारण भी बन जाते हैं और कई बार गले की फांस भी, जैसे कि अभी दुनिया में हो रहे हैं। लेकिन प्यार को समझने में जो समय आप लेते हैं ये आपके टैलेंट का निशानी है, आपके दिमाग का जो बढ़िया सोच है उसका निशानी है, क्योंकि आप हर चीज़ में संतुलित साथी ही चाहते हैं। आपके तरह सोचने वाला हो, आपके तरह आपकी जैसे आप ख्वाब देखते हो वैसे ही देखने वाला हो, एक जुनून की हद तक पाने की चाहत रखने वाला हो। आप पहले ये देखते हैं कि कितने गुण मिल रहे हैं, क्या आप लोगों की सोच एक है या नहीं। कभी-कभी तुला राशि वाले शायद मुश्किल में पड़ जाते हैं, क्योंकि आपका जो प्यार है उसको समझने के चक्कर में कहीं प्यार आपके आपसे दूर ना हो जाए, ये चीज़ें आपके साथ हो जाती है। वैसे तो कई बार आपका प्यार इंतज़ार करते करते थक जाता है कि कब आप उन्हें उनके साथ इजहार करोगे प्यार का। तो आपको जो करना है बहुत ज़्यादा समय ना लेकर, हाँ अच्छे से परख कर आप कर सकते हैं। वैसे तो अगर प्यार हो जाए तो आप गिफ्ट्स देने में, उनके साथ समय बिताने में माहिर होते हैं।
अगर हम आपके व्यक्तित्व, आपके व्यवहार के बारे में बात करें तो देखिए आप आकर्षक तो जन्मजात होते हैं, समर्पित होते हैं। एक ऐसे साथी होते हैं जो पूरी तरह से अपने प्यार के लिए जीता मरता हो, या फिर उनके कब उनको क्या चीज़ की आवश्यकता है, इस चीज़ का आप बहुत ज़्यादा केयर करते हैं। समय पे हर एक चीज़ आप जैसे उनके पास लेकर चले आते हैं, निष्पक्ष होते हैं। हाँ बोलने में भले ही समय लगाएं, लेकिन एक बार अगर मन में पक्का कर लेते हैं तो फिर पीछे नहीं हटते। वैसे तो आकर्षण का प्रयोग जोड़ तोड़ से आप करते हैं अपने प्यार को रिझाने में। वैसे तो आप बहुत ज़्यादा व्यवस्थित रहते हैं, इसमें कहीं कोई दो राय नहीं, क्योंकि तुला वाले थोड़े हटके नज़र आते हैं। दूसरी तरफ ज़िंदगी को सुंदर और खुशी से भरपूर बनाने के लिए जितना ज़्यादा हो आप मेहनत भी करते हैं और हमेशा ही धरातल पर जीने वाले व्यक्ति होते हैं। आसमान की ऊंचाइयों में कभी-कभी आप ख्वाब देखते हैं, क्योंकि तुला वाले बंद आंखों से बहुत सारे सपने देखते हैं, लेकिन हकीकत में भी आपको इन चीज़ों को धरातल पर उतारना चाहिए। ज़्यादा समय ना लेकर एक जो आप में एक व्यक्तित्व है मिलनसार वाला, उसको आप लाइए। वैसे आपका उपस्थिति ही ये बताता है कि आप सबसे हटकर हो। वैसे हम आपके व्यक्तित्व के बारे में भी बातें करेंगे, लेकिन एक बात जान लेते हैं, आपको इंतज़ार हो रहा होगा आखिर वो कौन से नाम वाले लोग हैं। तो आपके लिए जो आपको कभी धोखा नहीं देंगे या देंगे भी तो 90% मामलों में बहुत हद तक आपको उनका साथ मिलेगा, उनसे फ़ायदे होंगे। या फिर ऐसा समझ लें कि आपको जो हम नाम बताएंगे उनमें आपको कुछ अच्छी फीलिंग नज़र आएगी, आप लोगों की सोच मिलेगी और यही सोच तो आगे बढ़ने की राह दिखाते हैं। तो वो नाम वाले हैं सी एच यानी च, एम यानी म, एन यानी न, यानी कि च, म और न, ये तीन नाम वाले लोग ऐसे होंगे जो आपके जीवन में आपको तरक्की कराने वाले होंगे, आपको सही मार्ग पर ले जाने वाले होंगे। आपको अगर इनसे प्यार हो जाता है तो ये आपको धोखा बहुत कम देंगे या नहीं देंगे, और इनका साथ पाकर आप जीवन में आसमान की ऊंचाइयों तक भी पहुंच सकते हैं। क्योंकि ये जो तीन च, म, न यानी सी एच, एम और एन, ये जो तीन नाम वाले लोग हैं ना, ये हर हाल में आपको आसमान की ऊंचाइयों पर देखना चाहते हैं। वो चाहते हैं कि आप बहुत तरक्की करें और ऐसा सिर्फ आपका सच्चा प्यार या आपका जीवन साथी ही चाहता है। तो ये चीज़ें यहाँ पर आपके लिए एक प्लस पॉइंट है। लेकिन दूसरी तरफ हम जैसे बात करते हैं तो आप थोड़े से संतुलित होते हैं, लेकिन प्रदर्शित भी करते हैं अपने प्यार को। आपको थोड़ा सा दिखावा भी पसंद है। वैसे दूसरी तरफ ज़िंदगी के जो अनुभव हैं और जो संपूर्णता है, ये ज़िंदगी में हालांकि आप आर पार के मूड में हमेशा नहीं होते, लेकिन फिर भी आप मध्यम तरीके से संतुलन बनाकर चलते हैं और जीवन का सच्चा अर्थ भी यही है।
दूसरी तरफ परिवार, समाज, सारी चीज़ें आपके जीवन में शामिल होते हैं, क्योंकि आप सिर्फ अपने लिए नहीं जीते, सबके लिए जीना जानते हैं और यही तो चीज़ें आपको हटकर बनाती है। आप कभी किसी को ये पता नहीं चलने देते कि आप उनके लिए क्या फील करते हो, आप उनके लिए क्या कर रहे हो, लेकिन उनको पता तो तब चलता है जब आप उनको बहुत ज़्यादा खुशियाँ दे चुके होते हो। आप प्रकट नहीं करते अपनी भावनाओं को, अपनी भावनाओं को हावी नहीं होने देते, लेकिन प्यार करते हैं तो दिल से करते हैं, अंत तक निभाते हैं और कभी साथ नहीं छोड़ते। वैसे अगर हम आपकी बात करें, अगर आप की राशि की बात करें जिनके साथ आपकी अच्छी निभेगी, अच्छी बनेगी, वो राशि जो आपको धोखा नहीं देगा या फिर उनके साथ आपके लंबे समय तक प्यार चलेंगे एक पागलपन की हद तक, तो वह राशि है मकर राशि, कुंभ राशि और मेष राशि। याद रखिएगा, मकर राशि, कुंभ राशि और मेष राशि, इनके साथ अगर आपका वो दोस्त हैं, अगर आपके बहुत दिल के करीब हैं, आपके लव हैं, आपके जीवन साथी हैं, फिर तो आप खुश नसीब हैं, क्योंकि आपका जी वैवाहिक जीवन और जीवन साथी और प्रेम सब कुछ अच्छा होता है, क्योंकि आप ही खुद इतने अच्छे हो। अगर आपको लगे कि जीवन में सब कुछ उल्टा पुल्टा हो गया है, कुछ भी सही नहीं चल रहा है, तब रोज सुबह बजरंग बाण का पाठ करें, राहत मिलेगी। बजरंग बाण का पाठ करने से जीवन के हर कष्ट से बाहर निकलने में मदद मिलेगी। फिलहाल हम आपसे विदा लेंगे। अगर आपको पसंद आए तब लाइक कर सब्सक्राइब करें। अगर आपको लगे कि किसी और टॉपिक पर भी हम आपके लिए कुछ चीज़ें लेकर आए तो बेशक आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। हर हर महादेव, धन्यवाद।